हेलो स्टूडेंट्स, तो आज स्टार्ट करते हैं हम एनर्जी फॉर कॉम्बिनेशन, जिसमें लास्ट टाइम हमने मैकेनिज्म पढ़ा था और कुछ उसके मोड्स पढ़े थे, कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस किए थे। अभी हम करेंगे एनर्जी फॉर कॉम्बिनेशन क्या होता है। कॉम्बिनेशन का मतलब ये होता है साइज़ को रिड्यूस करना, ठीक है। जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, फर्स्ट वीडियो में आपको ये कॉन्सेप्ट बताए थे, पल्वराइजेशन भी, साइज़ का रिडक्शन करना होता है, मिलिंग करना, ये सारे नेमिंग है साइज़ रिडक्शन के, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन में है साइज़ रिडक्शन, मतलब आप जब साइज़ को रिड्यूस करते हो, जैसे आप कॉमन एग्जांपल ले लेते हैं हम, ये एक हमारी ब्रिक है, ठीक है। ब्रिक को हमने यहाँ पे हैमर मारा और उसके ऐसे क्रैकिंग हो जाती है, है ना, क्रैकिंग हो जाती है हैमर की, हैमर के साथ जितना आप जोर लगाओगे उतनी हैमर के साथ क्रैकिंग होगी। अब मान लो आपने जितनी ज़ोर से जोर लगाई जाओगे ना, उतनी ज़्यादा मतलब उसके टुकड़े हो ही जाने, उस उतने ज़्यादा वो टुकड़े बनते जाने उसके, और जितने ज़्यादा टुकड़े बनते जाएंगे वो उतना ही उसका सरफेस एरिया बढ़ता जाना है, ठीक है, उतनी ही उसने स्पेस ज़्यादा घेरी जानी है जितने टुकड़े होते जाएंगे, है ना। जैसे सपोज़ आप घर पे सपोज एक्सपेरिमेंट करके भी देख सकते हो, एक आपकी ब्रिक है, ठीक है, तो उस पर आप हथौड़ा मारोगे, ठीक है, हथौड़ा मारोगे तो वो ब्रेक होगी, उसकी क्रैकिंग हो जाएगी, और उससे और जोर दी हथौड़ा मारोगे तो उसके टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, उसके और जोर दी मारोगे तो वो टुकड़े टुकड़े बिखर जाएंगे, कितने सारे टुकड़े बिखर जाएंगे, तो वो वहाँ पे हमारा सरफेस एरिया भी हमारा बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो यही कुछ ऐसे ही लॉज थे जो मतलब फॉलो किए गए थे कुछ साइंटिस्ट के द्वारा। तो इसकी एक फर्स्ट थ्योरी थी, फर्स्ट साइंटिस्ट थे, साइंटिस्ट थे हमारे, जिन्होंने, जिनकी rittingers theory थी, क्योंकि इन्होंने क्या बोला था कि अकॉर्डिंग टू this theory, अपनी थ्योरी के अकॉर्डिंगली इन्होंने बोला कि जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, एनर्जी हम ई डिनोट कर रहे हैं, जो एनर्जी हमें साइज रिडक्शन के लिए रिक्वायर्ड होती है ऑफ यूनिट मास, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है न्यू सरफेस एरिया फॉर्म्ड में। मीन्स कि सपोज आप, मैंने जैसे आपको अभी बताया एग्जांपल दी कि हम जितनी मतलब एनर्जी हमें चाहिए, ठीक है, आप जितनी एनर्जी अप्लाई करोगे ब्रिक पे, ठीक है, जितनी ज़ोर से हैमर मारोगे उस पर, जितनी एनर्जी वहाँ पे करोगे अप्लाई, जितनी जितनी एनर्जी अप्लाई करते जाओगे सरफेस एरिया उतना ही बड़ा होता जाएगा, एक नया सरफेस एरिया फॉर्म होके आएगा, एक नया ही सरफेस एरिया फॉर्म होके, होके आएगा। मतलब पहले हमारा इतनी सी जगह घेरी थी, अब सारे पार्टिकल कोई यहाँ बिखर गया, यहाँ आ गया, यहाँ आ गया, यहाँ आ गया, ये उसने उतना ही सरफेस एरिया जो है वो आ, कर, कर लिया अपना, ठीक है। तो इसको E equal to K R S N minus S I denote किया है। एस आई क्या है हमारा initial surface area, S N क्या है new surface specific surface area, K R क्या है हमारा हमेशा रिटिंगर्स कांस्टेंट, के हमेशा हमारा कांस्टेंट होता है और आर यहाँ पे लगा है क्योंकि ये रिटिंगर्स कांस्टेंट है। एंड ई क्या है हमारा अमाउंट ऑफ एनर्जी जो हमारी वर्क डन के अकॉर्डिंगली लग रही है, ठीक है। तो ये हमारा जो मोस्टली लॉ है, जो थ्योरी है, ये किसके लिए एप्लीकेबल होती है, जो ब्रिटल मटेरियल होते हैं जिनकी बहुत फाइन मिलिंग करनी होती है, बहुत बारीक पार्टिकल फॉर्म करने होते हैं, उनके लिए होती है। बट ये इस ये ना मतलब ये जो थ्योरी थी, जो डिफॉर्मेशन हो जाती थी, मतलब जो हमारा सॉलिड कंटेंट था उसकी फॉर्मेशन रिमूव हो जाती थी, एक नया शेप बन के आती थी, उसके बारे में इन्होंने कुछ बताया नहीं। मतलब कि जैसे सपोज उसकी पार्टिकल्स की शेप भी तो चेंज हो जाती है, जैसे ब्रिक है इसको तोड़ोगे तो वो ऐसे ही थोड़ी रहेगी, वो ऐसे मतलब ऐसे टुकड़े टुकड़े ऐसे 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 टुकड़े अपनी शेप ले लेगी, है ना। तो उसके बारे में इन्होंने कुछ नहीं बताया। तो इसके बारे में हम नेक्स्ट में करते हैं। नेक्स्ट में bonds theory. Bonds theory में क्या बोला गया था कि जैसे हमने वहाँ पे देखा ना कि डिफॉर्मेशन के बारे में नहीं बताया उन्होंने, ठीक है, मतलब अगर सपोज उसकी शेप और चेंज हो जाती है तो उसके बारे में कुछ नहीं बताया। बॉन्ड थ्योरी ने उसको लेके अपनी नई थ्योरी निकाली कि bonds theory क्या कहती है कि अकॉर्डिंग टू this theory ये कहती है कि energy used in crack propagation, जितनी आप क्रैकिंग के लिए मतलब एनर्जी यूज़ करते हो ना तोड़ने के लिए किसी चीज़ को, that is proportional to the new crack length produce, एक नई लेंथ प्रोड्यूस होके आती है हमारे पास। तो ऑफकोर्स नई लेंथ का कहने का मतलब ये है कि जो हम जितनी भी एनर्जी हम डिफॉर्मेशन करने में यूज़ करते हैं, फ्रैक्चरिंग यूज़ करने कर, में करते हैं साइट ऑफ पार्टिकल्स, उत, उतना मतलब हमारा चेंज आता है पार्टिकल के डिमेंशन में, पार्टिकल के डायमेंशन भी चेंज हो जाते हैं। सही बात है। अब जैसे मैंने आपको यही बताया कि ब्रिक क्या है, तो ब्रिक को आप करोगे, उसको ब्रेक करोगे, जितनी जितना ज़्यादा उसको ब्रेक करोगे उतने मतलब वो अलग अलग अपने पार्टिकल शेप ले लेंगे, उनके डायमेंशन जो हैं, पार्टिकल के डायमेंशन जो है उनमें भी तो चेंज आएगा कुछ। तो यही bonds theory ने बोला था, ठीक है। डिफॉर्मेशन क्या होता है, फॉर्मेशन का रिमूव, जैसे जो हमारा जो लिक्विड होता है, लिक्विड जो हमारे जो जैसे सपोज हमारा जो डोर है, ठीक है, दरवाज़ा है, वो वुड का है, लकड़ का है, तो उसको हम दरवाजे को कितना भी मार ले, कितना भी उसको कर ले, वो ऐसे मेल्ट तो नहीं होगा, क्रश तो नहीं होगा, बट हाँ उसको हम उसकी फॉर्मेशन चेंज कर सकते हैं, हम उसकी मतलब शेप उसका देखने में उसका वो फॉर्म जो है उसकी, जो उसका रियल स्ट्रक्चर उसको तो हम चेंज कर सकते हैं, उसको बोलते हैं डिफॉर्मेशन, मतलब फॉर्मेशन को रिमूव कर देना, ठीक है। तो ये इन्होंने कुछ डायमेंशंस लिए थे, E equal to two K B one upon under root D N. Under root D N मतलब क्यों लिया था कि इन्होंने बोला था कि जो हमारे न्यू डायमीटर पार्टिकल्स आता है उसमें हमारा चेंज आता है, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू इन्होंने अपनी थ्योरी रखी थी, डी आई है हमारा initial diameter of particle, D N है हमारा new diameter of particle, and this law is use for rough milling, rough milling mill sizing, मतलब हमें रफ मिलिंग साइजिंग करनी हो, जैसे मतलब रफ मटेरियल को करना हो तो उसमें ये ज़्यादा यूज़ की जाती है bonds theory. तो जितने भी rug mill sizing, sorry rough नहीं, रग मिल साइजिंग। तो इसके उसके अलावा जे इसमें ज़्यादा हम कंपेयर भी कर सकते हैं, अपना वर्क इंडेक्स भी कंपेयर कर सकते हैं। इसमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन के आ सकता है कि इसमें हमारा जितना भी हमारा मतलब यहाँ पे क्रैक क्रैक कर रहे हो आप, तो इसमें हमारी एनर्जी भी वर्क डन भी तो लग रहा है, इसलिए इसमें वर्क डन का भी आएगा कि हमारा जो वर्क डन है, वर्क इंडेक्स है जो है हमारा इसमें वो रिक्वायर्ड होगा उसके थ्योरेटिकल वैल्यू के लिए, मतलब उस उसकी क्रैकिंग के लिए हमारा वर्क डन भी लग रहा है। तो वर्क डन जो है अगर आपको पूछा है वर्क डन किसमें अप्लाई हो, होता है तो bonds theory में होता है, क्योंकि इसमें हमारा जोर भी लग रहा है और हमारा जो एक नया पार्टिकल, जो न्यू पार्टिकल का डायमीटर अलग शेप का डायमीटर उसका चेंज होके निकल के आ रहा है, ठीक है। इनिशियल डायमीटर में से हम उसको निकाल दें तो हमारा जो ओरिजिनल डायमीटर है वो मिल जाता है। उसके बाद आते हैं हम नेक्स्टली kicks theory से, ठीक है। kicks theory जो है हमारी, ये क्या बोलती है, अब इनका है कहना कि जो एनर्जी है हमारी डिफॉर्मिंग और फ्रैक्चरिंग करने में। अब डिफॉर्मिंग का मतलब आपको बता दिया कि हम जो तोड़ फोड़ करते हैं तो उसकी जो एनर्जी है पार्ट सेट ऑफ पार्टिकल की, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है ratio of change in size. मतलब जो हमारा चेंज आएगा साइज में, इसकी सिंपल सी थ्योरी है, जैसे जितनी एनर्जी आप अप्लाई करते जाओगे ना, हमारा पार्टिकल उतना ही लार्ज सरफेस एरिया मतलब करेगा, मतलब उस, उत, उस उतना साइज उसका इंक्रीज हो जाएगा पार्टिकल्स का। जितनी एनर्जी हम कम अप्लाई करेंगे, ठीक है, जितनी एनर्जी हम ज़्यादा अप्लाई करेंगे, मतलब सिंपल वे से बता दूँ, सॉरी यहाँ से कंफ्यूजन आपको ना हो, मतलब जितना छोटा पार्टिकल होगा ना हमारा, उतनी ज़्यादा एनर्जी हमें लगानी पड़ेगी। मतलब सिंपल वे कहने का यही है कि जितना छोटा पार्टिकल होगा उतनी ज़्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है हमें। तो इसलिए वही उन्होंने थ्योरी रखी है कि एनर्जी जो है हमारी डिफॉर्मिंग और fracturing set of particle is equal and shape is directly proportional to the ratio of change in size. मतलब जो रेशो है हमारी चेंज आया जो साइज में, जो D I upon D N है, जैसे हमारा डी आई क्या है, diameter of particle in initial stage, और उसको रेशो किसके के साथ किया है, डी एन के साथ, that is diameter of new particles, ठीक है। ये इक्वेशन लिखी है यहाँ पे, सेम के कांस्टेंट ले लिया है इसमें, ठीक है। उसके बाद हमारा डी आई क्या है, diameter of particle in initial stage and D N है हमारा डायमीटर ऑफ न्यू पार्टिकल। तो ये it assume that material has flaws distributed throughout internal structure. Of course जो हमारे जो हमारे मटेरियल होता है, उसके इंटरनल स्ट्रक्चर में भी फ्लॉज होते हैं, इसका मतलब यही है कहने का। तो for crushing of large particle जितनी मतलब हम जो जिसमें जो मटेरियल में ज़्यादा क्रशिंग होती है ना, क्रश करने वाला मटेरियल जो होता है, मतलब क्रश करके हम साइज़ रिडक्शन करते हैं, उसमें ये इन, आ, हमारा kicks theory अप्लाई होती है वहाँ पे, ठीक है। तो आ, इसमें यही था, ये तीन लॉस थे, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये तीनों, एग्जामिनर पूछ सकता है इसमें से क्वेश्चन, ठीक है। तो अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आई हो तो मुझे मेंशन कर देना कमेंट में और पूछ लेना, ठीक है। Thank you. <clears throat> Thank you uh, all student for watching this video.